ओके, तो Crakk Movie देखने के बाद मैं गया था Article 370 Movie देखने, जिसे कुछ लोग Reality बोल रहे हैं तो कुछ लोग प्रोपेगेंडा। मैं कहूंगा ये एक ऐसा कंटेंट है जिसमें Reality बेस्ड स्टोरी है। तो Article 370 Movie कैसी है, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Movie शुरू होने से पहले जो डिस्क्लेमर आता है उसमें साफ साफ लिखा गया है कि ये Movie रियल लाइफ स्टोरी से Inspired तो है, बट क्रिएटिव लिबर्टी के चलते बहुत कुछ नाटकीय तरीके से शूट किया गया है, जिसमें 2015 से 2019 तक की स्टोरी लाइन है और इस स्टोरी लाइन को प्रॉपरली चैप्टर वाइज अनफोल्ड किया जाता है, एग्जैक्टली 6 चैप्टर्स, जिसमें हर किसी की एक्टिंग इतनी बढ़िया है कि सबसे पहले तो कास्टिंग डायरेक्टर की वाहवाही करने का मन करता है कि सभी कैरेक्टर्स ऑन पॉइंट है एंड सभी ने अपने अपने किरदार को बड़ी शिद्दत से निभाया है। Specially Yami Gautam as Zooni, brilliant performance. जिस तरह से कुछ एक जगह यामी ने लॉन्ग मोनोलॉग टाइप डायलॉग्स बोले हैं, जिस तरह से फियर्सी एक्शन डिलीवर किया है और जिस तरह से गुस्से और एग्रेसिव सिचुएशन को हैंडल किया है, I must say she is one of the best actor of film industry. या यह भी कह सकते हैं कि यामी ने इस Movie में अपना सबसे बेस्ट दिया है। ये Movie एक पॉलिटिकल थ्रिलर ड्रामा Movie है जिसमें मास मसाला, ग्लैमर, फालतू के जोक्स या फालतू के डायलॉग्स ऐसा कुछ एक्सपेक्ट मत करना। ये Movie स्लो पेस्ड है जिससे आपको लगेगा कि Movie थोड़ी लंबी खींची जा रही है, पर जिस बात को डिटेल में दिखाया जाता है उसको टाइम तो लगता है ना बॉस। अब मुझे लगा था कि टॉपिक Article 370 का है, फिल्म में मोदी सरकार दिखाई गई है तो शायद अयोध्या राम मंदिर का भी डिस्कशन थोड़ा सा दिखाया जाएगा, बट I think वो इररिलेवेंट हो जाता। पर इस राम मंदिर से याद आया कि ये आर्टिकल देखा है आप लोगों ने। इस आर्टिकल की माने तो अयोध्या राम मंदिर की प्रेडिक्शन 2017 में ही हो गई थी, which is 2 years before Supreme Court's verdict. And with this prediction curiosity मैंने ऐसे ही एक ऐप Astrotalk download कर लिया। वेट, कोई ऐप का Review नहीं कर रहा। मैंने इस ऐप पर एक एस्ट्रोलॉजर पल्लवी जी से बात की और मेरे date of birth and time को जानने के बाद उन्होंने सीधा पूछ लिया कि क्या आप एंटरटेनमेंट फील्ड से बिलोंग करते हो या कोई सोशल मीडिया पर्सनैलिटी हो। इवन उन्होंने मेरे ऑपरेशन के बारे में भी पूछा, which was again shocking for me. फिर क्या, मैंने उनसे सब कुछ पूछ लिया अपने 2024 के बारे में कि ये साल कैसे जाने वाला है, मेरे करियर, पैसे के सिचुएशन और घर वालों के बारे में। एंड इवन अगर आप लोगों को भी कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो Astrotalk का download link मेरे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से download कर लो और पहली चैट फ्री में मिल जाएगी मेरे link से। वैसे फिल्म है 2 घंटे 40 मिनट की, जिसका फर्स्ट हाफ स्टोरी को जहां सेटअप कर रहा है वही सेकंड हाफ अग्रेसिवली आगे बढ़ता है, जहां पॉलिटिकल ड्रामा के साथ साथ आपको पुलवामा अटैक, Kashmir में चलते पथराव और आतंकवादी इरादों के बारे में भी बताया जा रहा है कि कैसे उन्हें पैसे देकर पथराव वगैरह किया जाता था, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन के पन्नों में छेड़खानी की गई थी और एग्जैक्टली Article 370 किस बुनियाद और किस तरह से हटाया गया, वो डिटेल में आपको देखने को मिलेगा। हाँ, स्टार्टिंग में अजय देवगन का ऑलमोस्ट 3 मिनट का एक वॉइस ओवर प्रोलॉग है जो Article 370 के पीछे की कहानी को और भी आसान कर देता है, जो एक्चुअली यूट्यूब पर भी ऑफिशियली अवेलेबल है। एंड ये फिल्म उन लोगों के लिए भी है जिनको Article 370 क्या है ये मालूम ही नहीं था, तो करेक्ट इंफॉर्मेशन के लिए ये Movie आप देख सकते हो। अब देखो ये करेक्ट कितना करेक्ट है ये तो मैं नहीं जानता, ऑनेस्टली, क्योंकि क्रिएटिव लिबर्टी के चलते बहुत सी चीजें फिल्मी या फिक्शनल भी हो जाती है। फिल्म की खासियत यह है कि ये अपने टॉपिक पर बनी रहती है, आपको भटकाने की कोशिश कहीं से भी नहीं करती। इसका म्यूजिक बहुत बढ़िया है, इस फिल्म के कैरेक्टर्स एंड उनके एक्टिंग परफॉर्मेंस बढ़िया है, बट Movie बहुत स्लो है या स्लो फील होगी। वैसे आपको बता दूं कि इस फिल्म के साथ Crakk Movie भी रिलीज हुई है जिसमें थिएटर खाली जा रहे हैं। एट द सेम टाइम मेरे यहाँ नागपुर की अगर मैं बात करूं तो Article 370 के लिए थिएटर ऑलमोस्ट हाउसफुल हो चुके हैं सारे के सारे। एंड that's show कि लोगों को या तो हार्डकोर मास मसाला वाली Movie चाहिए जिसमें बड़े एक्टर्स हो लाइक जवान, पठान, एनिमल, या Reality बेस्ड Movie जो कंट्रोवर्शियल हो लाइक Kashmir फाइल्स बहुत चली थी, केरला स्टोरी बहुत ज्यादा चली। अब इस फिल्म को लेकर कंट्रोवर्सी होती है कि नहीं ये तो नहीं पता, बट अगर आपको पॉलिटिकल ड्रामा देखना पसंद है तो ये Movie आप देख सकते हो, वो भी फैमिली के साथ। मेरे तरफ से इस Movie को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। एंड हाँ, मेरे डिस्क्रिप्शन के link से Astrotalk app download करना मत भूलना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।